देखो क्वेश्चन नंबर फोर दिया है फाइव सेक, यहाँ पे five sec sec theta twelve cosec theta is equal to zero, find the values of sec theta, cos theta and sine theta, ये फाइंड करना है। देखो यहाँ पे फार्मूला मैं नहीं लिखा हूँ, है ना, क्योंकि जगह कम पड़ रही थी, फिर भी हम लोग करेंगे सॉल्व इसको। तो सबसे पहले गिवन जो पार्ट है वो लिख दो। गिवन में पूरा दिया है तो हम लोग गिवन में पार्ट में जब लिखेंगे यहाँ पे तो बच्चों देख सकते हो, सबसे पहले आपको लिखना है five sec theta minus twelve cosec theta equal to zero, ये हमने लिख दिया। अब अगर मैं ट्वेल्थ को बच्चों उस तरफ लेके जाता हूं तो ट्वेल्व अगर उस तरफ लेके जाओ, जगह शिफ्ट कर दो हम लोग, थोड़ा सा डिफिकल्ट क्वेश्चन है और मार्क्स वाला क्वेश्चन है। ट्वेल्व को इधर लेके जाओगे तो क्या हो जाएगा, इस तरफ क्या है माइनस में, उस तरफ जाएगा तो प्लस में हो जाएगा। जब उस तरफ लेके जाओगे आप तो ये हो जाएगा आपका प्लस में, तो यहाँ क्या बचेगा, यहाँ बचेगा पाँच, यहाँ पे बचेगा सेक थीटा और यहाँ हो जाएगा ट्वेल्व कॉसेक थीटा। इतना क्लियर हो गया। हमने क्या किया, शिफ्ट कर दिया, दूसरी तरफ लेके गए तो ये हो गया। अब सेक वाला और कॉसेक वाला वो पार्ट को एक तरफ रखो और नंबर वाला जो पार्ट है उसको एक तरफ रखो। तो मैंने क्या बोला कि नंबर वाले को एक तरफ रखना है, नंबर वाले को एक तरफ, यानी यहाँ का नंबर वाला इधर लेके चले जाओ और दूसरी तरफ जो अपने को दिख रहा है, क्या दिख रहा है, कॉसेक वाला और सेक वाला, इसको एक तरफ रख दो। तो जब मैं लाऊंगा तो दोनों के बीच में क्या है, आप बताओ, मैं अगर मैं पूछता हूं तो दोनों के बीच में क्या नजर आ रहा है, तो बोलेंगे सर यहाँ मल्टीप्लाई है और यहाँ पे भी इन दोनों के बीच में मल्टीप्लाई। जब दो नंबर मल्टीप्लाई में है, है ना, यहाँ पे क्या रिलेशन है मल्टीप्लाई का, जब मल्टीप्लाई वाला पार्ट दूसरी तरफ आता है तो किसमें जाता है, डिवाइड में जाता है। किसमें जाता है, डिवाइड में जाता है। प्लस वाला दूसरी तरफ आता है तो माइनस में, माइनस वाला दूसरी तरफ जाता है तो प्लस में, इसी तरह मल्टीप्लाई वाला दूसरी तरफ आता है तो डिवाइड में चले जाता है। तो बस यहां पे आपको लिखना है sec theta divide by cosec theta, ये हो गया आपका ट्वेल्व अपॉन फाइव, ठीक है, ये आपका ट्वेल्व अपॉन फाइव आ गया। अब आपको आगे सॉल्व करना है, ठीक है, तो आगे कैसे सॉल्व करोगे आप, कॉसेक हो गया, सेक आ गया। देखो सेक थीटा और कॉसेक थीटा, अगर मैं आपसे पूछूं कि भाई बता दो मुझे कि सेक थीटा जो होता है ये कॉसेक थीटा किसके बराबर होता है, तो आप बोलोगे सर कॉसेक जो थीटा होता है हमारा ये बराबर होता है हमारा, कॉसेक थीटा जो होता है एक फॉर्मूला है, किसके बराबर होता है, वन अपॉन साइन के बराबर होता है। किसके बराबर होता है, वन अपॉन साइन के बराबर होता है, ये आपको मालूम है। या फिर मैं बोल सकता हूं साइन थीटा किसके बराबर होता है, वन अपॉन कॉसेक थीटा के बराबर होता है। साइन थीटा किसके बराबर होता है, वन अपॉन कॉसेक थीटा के बराबर होता है। इसी तरह हमको मालूम है कि सेक थीटा जो बराबर होता है ये किसके बराबर होता है, वन अपॉन कॉस थीटा। यानी मैं सेक थीटा की जगह पे बच्चों क्या लिख सकता हूं, वन अपॉन कॉस थीटा लिख सकता हूं, और वन अपॉन कॉसेक थीटा की जगह क्या लिख सकता हूं, साइन थीटा लिख सकता हूं। अगर मैं थोड़ा सा इसको अलग करूं, है ना, इसको मैं थोड़ा सा अलग करूं, अलग करके लिखना चाहूं तो क्या मैं ऐसे नहीं लिख सकता, सेक थीटा मल्टीप्लाई, यहां से इसको प्लेस इसको थोड़ा सा खसका दे रहा हूं मैं, इसको जगह इधर कर दिया, तो यहां क्या बचा, ऊपर कुछ नहीं बचा, मतलब ये बचा।
बात समझ में आया? ये सेक थीटा इधर कर दिया और इधर कर दिया, फिर सिर्फ प्लेस मैंने हटा दिया। अब देखो ये कितना किसके बराबर दिख रहा है, वन अपॉन कॉसेक किसके बराबर होता है, वन अपॉन कॉसेक। देखो यहां पे दिखा आपको वन अपॉन कॉसेक किसके बराबर होता है, साइन थीटा। तो क्या मैं यहां पे साइन नहीं लिख सकता? तो मैं इस प्लेस पे साइन नहीं लिख सकता। देखो यहां पे साइन है ना, दिख रहा है आपको, साइन थीटा किसके बराबर होता है, वन अपॉन कॉसेक के। तो यहां पे मैंने लिख देना साइन थीटा। और ये सेक थीटा किसके बराबर होता है, ये सेक थीटा जो आपका है, आप देख रहे हो, ये सेक थीटा जो है ये किसके बराबर होता है, वन अपॉन कॉसेक, कॉस के बराबर होता है। किसके बराबर होता है, वन अपॉन कॉस के बराबर। यानी इसके जगह मैं लिख सकता हूं वन अपॉन कॉस, इसके जगह क्या लिख सकता हूं, one upon cos twelve upon five. ये आपको क्लियर हो गया। तो इसके जगह क्या बन गया, वन अपॉन कॉसेक की जगह साइन बन गया और सेक की जगह क्या बन गया, वन अपॉन कॉस थीटा। कहां से आया, देखो यहां से मैं बता दिया आपको, ठीक है। अब आगे सॉल्व करते हैं इसको। तो यहां पे अपना ऊपर क्या है, साइन थीटा, और नीचे क्या आ गया, cos theta is equal to twelve upon five. देखा हमने कहां से लाया, वन अपॉन कॉस, साइन ऊपर है तो साइन को ऊपर ले लिया बच्चों, और कॉस नीचे था तो कॉस को नीचे ले लिया। इतना क्लियर हुआ। अब अपने को मालूम है, यहां पे रीजन दे सकते हैं, क्या रीजन दे सकते हैं कि भाई साहब हमको मालूम है कि जो साइन थीटा होता है, सिंस जो होता है, मैं यहां पे लिख दूं ऐसा कि टेन थीटा किसके बराबर होता है, तो आप बोलोगे sine theta upon cos theta के बराबर होता है। यह फॉर्मूला हमारे पास sine theta upon cos theta के बराबर होता है। तो इसका मतलब sine theta upon cos theta की जगह हम लोग क्या लिख सकते हैं बच्चों, टेन थीटा लिख सकते हैं। ये फॉर्मूला मैंने बताया था आपको, याद है। तो यहां पे आप डायरेक्ट लिख दो, तो ये हो जाएगा tan theta is equal to twelve upon five. तो हमारा जो ये आगे आपका ये वाला आंसर, ठीक है। तो अपने को मालूम क्या करना था, आ, अपने को तो अभी कुछ मालूम तो करना नहीं था, अभी टेन थीटा आ गया, ठीक है। तो अपने पास टेन थीटा आ गया, ये इतना हो गया आपका क्लियर कि अपने पास टेन थीटा आ गया। तो पहली बात, पहला स्टेप देखो, तीन मार्क्स का क्वेश्चन आ सकता है, काफी बड़ा क्वेश्चन है, ठीक है। तो इसके हिसाब से क्वेश्चन भी पूछ रहा है, तो थ्री मार्क्स का एग्जाम में पूछ सकता है, बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है थ्री मार्क्स के लिए, ठीक है। यहां तक आपको समझ में आया। अब टेन आ गया, अब टेन के बाद जो पहले वाला पैटर्न था वही फॉलो करना है अपने को। अब वो फॉर्मूला ढूंढने का है जिसके अंदर टेन छुपा हुआ है। तो टेन छुपा होने वाला कौन सा फॉर्मूला हो सकता है, कोई बताएगा मुझे टेन छुपा होने वाला कौन सा फॉर्मूला होगा बच्चों, बताओ जरा। तो आपको मालूम है one plus tan square theta किसके बराबर होता है, बोलो, one plus tan square sec के बराबर होता है। तो वो फॉर्मूला हमने इस्तेमाल किया। तो यहां पे लिखोगे वी, कलर ले लेता हूं मैं, we know that क्या फॉर्मूला होता है, one plus tan square theta equal to किसके बराबर होता है, सेक स्क्वायर थीटा के बराबर होता है। ये फॉर्मूला सभी को याद है। अब बस यहाँ पे क्या करना, टेन की वैल्यू पुट कर दो, तो टेन की वैल्यू कितनी है, ट्वेल्व अपॉन फाइव है, तो यहाँ पे रख दो ट्वेल्व अपॉन फाइव स्क्वायर। तो अपने को क्या मालूम पड़ जाएगा, सेक मालूम करना है तो सेक मालूम पड़ जाएगा। स्क्वायर करोगे तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे जैसे हमने स्क्वायर किया तो कितना हो गया, वन प्लस बारह का स्क्वायर कितना होता है सभी को मालूम है, वन फोर्टी फोर, पांच का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव सेक थीटा, बारह का स्क्वायर कितना होता है, एक सौ चौवालीस होता है, पांच का स्क्वायर पच्चीस होता है, तो हमने लिख दिया। अब क्रॉस मल्टीप्लाई करो, ट्वेंटी फाइव का मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आ जाएगा, ट्वेंटी फाइव आ जाएगा, और फिर वन फोर्टी फोर प्लस कर दो, यहाँ पे मल्टीप्लाई करोगे तो ट्वेंटी फाइव वन जाए ट्वेंटी फाइव, और उसमें क्या करो वन फोर्टी फोर को प्लस कर दो, तो जैसे ही प्लस करोगे तो कितना आ जाएगा, वन सिक्सटी नाइन आ जाएगा, ये वन सिक्सटी नाइन। अब पावर हटाने के लिए फिर यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, अंडर रूट में लाना पड़ेगा, तो हमने अंडर रूट में लाना है one sixty nine point twenty five sec theta. अब जैसी पावर हटाओगे, है ना, अंडर रूट हटाओगे तो क्या आ जाएगा यहाँ पे वन सिक्सटी नाइन किसका स्क्वायर होता है, तो सभी को मालूम है ये थर्टीन का होता है, और पच्चीस किसका होता है, पांच का होता है, तो सेक थीटा कितना आ गया हमारे पास बच्चों, थर्टीन अपॉन फाइव। इसलिए हम लोग बोल सकते हैं कि हमारा जो होगा सेक बराबर होगा थर्टीन अपॉन फाइव के बराबर होगा, ठीक है। तो हमारा जो एक आंसर और आ गया, क्या आ गया हमारा आंसर जो है ये वाला आ गया, जो है कलर मैं चेंज करता हूँ, कौन सा इससे लेता हूँ, ठीक है। तो हमें क्या क्या चाहिए था, सेक चाहिए था, हमारे पास सेक आ गया। अभी क्या चाहिए, कॉस चाहिए और साइन थीटा चाहिए, कॉस चाहिए और साइन थीटा चाहिए। तो देखो बच्चों सेक आया तो कॉस क्या होगा, हमको मालूम है सेक का उल्टा क्या होता है, कॉस होता है, तो हम लोग डायरेक्ट लिख सकते हैं, रीजन क्या लिखना आपको मालूम ही है ना। तो कॉस थीटा कितना हो जाएगा हमारे पास, फाइव अपॉन थर्टीन हो जाएगा, ठीक है। कॉस थीटा कितना होगा, फाइव अपॉन थर्टीन, क्योंकि सेक का उल्टा क्या होता है, फाइव अपॉन थर्टीन। रीजन क्या दोगे सबको मालूम है क्या रीजन देना रहता है, जब भी ऐसा रहेगा तो क्या लिखना रहेगा यहाँ पे आप लिख सकते हो, ठीक है, कि सेक थीटा जो होता है किसके बराबर होता है, वन अपॉन कॉस थीटा के, वन अपॉन कॉसेक थीटा के बराबर, सॉरी यहाँ पे वन अपॉन कॉस थीटा के बराबर होता है, है ना, किसके बराबर होता है, वन अपॉन कॉस थीटा के, वहां पर रीजन साइड में देना रहेगा आपको। तो साइन भी आ गया, कॉस भी आ गया, और लास्ट में, अ, सेक हो गया और कॉस भी हो गया। और आपको क्या मालूम करना है, साइन थीटा मालूम करना है। क्या मालूम करना है, साइन थीटा मालूम करना है। तो साइन थीटा मालूम करने का आसान फॉर्मूला है, ठीक है। तो क्या कर सकते हो, देखो इसके अंदर हम लोग देखेंगे कि बच्चों हमने यहां मालूम किया था sine theta upon cos theta, ठीक है। अब चाहो तो यहाँ पे साइन थीटा की वैल्यू पुट कर दो तो भी आ जाएगा, है ना। अगर मैं यहाँ पे साइन थीटा की वैल्यू पुट कर देता उसके अंदर तो भी अपने को मिल जाएगा, ठीक है। तो आप एक काम करो, सिर्फ यहां पर इसके अंदर sine theta upon cos theta कितना है, बारह अपॉन फाइव दिया है, तो यहां पे साइन थीटा मालूम करना है तो कॉस थीटा की वैल्यू पुट कर दो। कॉस थीटा की वैल्यू कितनी है, ये जैसी पुट करोगे तो आपका आंसर आ जाएगा। या तो ये मेथड करो, दूसरा मेथड मैं बताऊंगा। दूसरा मेथड क्या हो सकता है कि साइन और कॉस कहाँ पे होते हैं साथ में, तो कौन सा फॉर्मूला है आपको मालूम है, sine square theta plus cos square theta equal to one, ये फॉर्मूला होता है। इस फॉर्मूले भी पुट करोगे तो भी हो जाएगा। तो चलो मैं उसको वापस सॉल्व करता हूं, पहले आप इतना स्क्रीनशॉट ले लो, फिर मैं बताता हूं कि आगे कैसे सॉल्व करेंगे, ठीक है। उतना स्क्रीनशॉट ले लो, फिर मैं आगे बताता हूं कि कैसे लाते हैं साइन थीटा। तो देखो यहां पे दिया tan theta twelve upon five, और टेन किसके बराबर होता है हमको मालूम है, टेन बराबर होता है sine theta upon cos theta के। तो बस मैं यहां पे काम करता हूं, टेन थीटा बराबर होता है sine theta upon cos theta के। तो इसके अंदर हमने क्या करना है, इसके अंदर जो साइन और कॉस की वैल्यू है वो पुट कर दो और टेन की वैल्यू पुट कर दो। मालूम क्या करना है अपने को, साइन मालूम करना है। तो जब साइन मालूम करना है तो टेन की वैल्यू और कॉस थीटा की वैल्यू जो अपने को फाइंड है वो वैल्यू यहाँ पुट कर दो। अब टेन थीटा कितना था, ट्वेल्व अपॉन फाइव, यहाँ लिख दिया ट्वेल्व अपॉन फाइव हमने। तो साइन मालूम करना है, साइन वैसे ही रखो आप। कॉस कितना था, तो बताओ कॉस कितना था, तो कॉस हमने लाया कितना है, फाइव अपॉन थर्टीन, तो फाइव अपॉन थर्टीन यहाँ पे लिख दो फाइव अपॉन थर्टीन। इस तरीके से लिख सकते हैं। ये फॉर्मूला भी यूज कर सकते हो। दूसरा मैंने क्या बताया, आइडेंटिटीज वाला भी इस्तेमाल कर सकते हो, चाहे कोई भी इस्तेमाल करो, है ना, सॉल्यूशन वही आने वाला है। तो अब क्या करो, ये फाइव अपॉन थर्टीन है, यहां पे डिवाइड में तो ऊपर जाएगा तो क्या हो जाएगा, मल्टीप्लाई में, तो फाइव अपॉन थर्टीन, यहां बचा साइन थीटा। अब देखो जो कट रहा है वो काट दो, क्या कट रहा है, ऊपर फाइव नीचे फाइव कट गया, तो ऊपर क्या बचा बच्चों, ट्वेल्व बचा, तो ऊपर लिख दिया ट्वेल्व, और नीचे कितना बचा, तो नीचे थर्टीन बचा, नीचे थर्टीन लिख दिया। तो साइन थीटा कितना आ गया हमारे पास, ट्वेल्व अपॉन थर्टीन आ गया। क्लियर, सभी को समझ में आया कैसे करना था? तो twelve upon thirteen sine theta की वैल्यू आ गई। क्लियरली समझ में आया, अच्छे से समझा। अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। इसके बाद काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, काफ़ी बड़ा क्वेश्चन था, एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, तीन मार्क्स के लिए। मैंने इसको क्लियर कर दिया आपको, स्क्रीनशॉट लेना है तो स्क्रीनशॉट ले लो आप, ठीक है। फिर अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं।
चलिए ये भी क्वेश्चन बहुत अच्छा क्वेश्चन है बच्चों। इसमें क्या दिया, टेन थीटा जो दिया वन दिया। Find the values of sine theta cos theta upon sec theta cosec theta. इसका मतलब है हम लोगों को क्या करना पड़ेगा, देखो हमको ये सॉल्व करना है, इस पे ध्यान देना बच्चों, हमको क्या करना है, ये सॉल्व करना है। इसका मतलब हमारे पास क्या होना चाहिए, हमारे पास साइन थीटा की वैल्यूज होना चाहिए, कॉस थीटा की वैल्यू होना चाहिए, सेक थीटा की वैल्यू होना चाहिए और कॉसेक थीटा की भी वैल्यू हमारे पास होना चाहिए। अगर वो वैल्यू होगा तो ही हमको सॉल्व कर पाएंगे। और हमारे पास क्या दिया, सिर्फ टेन दिया है, यानी टेन के यूज करते हुए अपने को क्या करना पड़ेगा, ये पूरा सॉल्व करना पड़ेगा, पूरा वैल्यू लाना पड़ेगा। तो सबसे पहले टेन दिया तो टेन क्या करोगे, मैंने क्या बताया, जैसे टेन दे तो क्या करने का, आइडेंटिटीज में जाने का। स्टार्ट करते ही सीधा आइडेंटिटीज में जाने का। कहाँ आइडेंटिटीज वाले फॉर्मूले, तीन फॉर्मूले, तो तीनों में से कौन से फॉर्मूले में टेन आता है, तो हमको मालूम है ये बीच वाला जो फॉर्मूला दिख रहा है आपको, tan square theta plus one is equal to sec square theta, यहाँ पे फॉर्मूला आता है। हमारा दिमाग का घंटी बज गया कि यही आता है फॉर्मूला, तो हमको क्या करना पड़ेगा, वही फॉर्मूला लिख देना पड़ेगा। तो हम लोग लिख देते हैं, स्टार्ट करते हैं यहाँ पे, और स्टार्ट करते साथ लिख देते हैं। टेन थीटा क्या दिया हमारे पास, वन दिया है, और हमारे पास फॉर्मूला क्या है वो लिख दो, we know that करके। तो हमने लिख दिया, क्या फॉर्मूला है, tan square theta plus one किसके बराबर है, सेक स्क्वायर थीटा के बराबर है। तो ये हमने फॉर्मूला लिख दिया, स्टार्ट ऐसी करना है आपको। फिर आपको क्या करना है, टेन की वैल्यू कितनी है, वन, तो यहां पे लिख दिया हमने वन, और वन का स्क्वायर है, वन का स्क्वायर ले लो आप। तो वन का स्क्वायर कितना होता है, तो आप बोलोगे सर वन का स्क्वायर तो वन ही होता है, तो वन लिख दो, और वन और वन कितना हो गया, टू हो गया। अब पावर हटाना है तो क्या करोगे, यहां पे अंडर रूट लगा दोगे। जब अंडर रूट लगाओगे तो ये हो जाएगा under root two sec theta. तो आपको बच्चों मिल गया, किसका वैल्यू मिल गया, आप देख सकते हो कि आपको यहां से मिला सेक थीटा की वैल्यू मिल गया। क्या मिला, अंडर रूट टू मिल गया। ये हो गया आपका क्लियर, सेक थीटा मिल गया। अब सेक मिला तो कॉस भी चाहिए, तो हमको मालूम है सेक का उल्टा क्या होता है, कॉस होता है। अगर सेक थीटा अगर रूट टू है तो कॉस थीटा कितना होगा, तो आप बोलोगे कॉस थीटा उसका उल्टा होता है सर, यानी वन अपॉन रूट टू होगा। रीजन चाहो तो यहाँ पे साइड में दे दो, क्या रीजन दोगे, सेक थीटा बराबर होता है, किसके बराबर होता है, वन अपॉन कॉस थीटा के। ठीक है, ये रीजन आपको दे देना है। तो आपके पास कॉस थीटा भी आ गया, ठीक है, यहां पे आपको सेक आ गया, यहां पे भी कॉसेक आ गया, कॉस आ गया। तो सेक मिल गया अपने पास और कॉस मिल गया। अभी क्या चाहिए, साइन चाहिए और कॉसेक चाहिए, साइन चाहिए और कॉसेक चाहिए। तो एक फॉर्मूला और अपने दिमाग में घंटी बजी, कौन सा फॉर्मूला, टेन थीटा वाला। क्या फॉर्मूला था टेन थीटा वाला, बताओ मुझे। तो आप बोले टेन थीटा वाला जो फॉर्मूला था सर वो कुछ इस तरह से था, मैं यहाँ पे नाव करके लिख देता हूँ। ये टेन थीटा जो था हमारा था sine theta upon cos theta के बराबर।
है ना, sine theta upon cos theta के बराबर था। अब टेन थीटा भी अपने को मालूम है और अपने को क्या मालूम है, कॉस भी मालूम है। देखो कॉस भी मालूम है और टेन भी मालूम है, तो साइन भी आ जाएगा, तो कर लो बच्चों। तो जैसे हमने ऐसे देखा तो टेन की वैल्यू पुट कर दो। टेन की वैल्यू कितनी है भाई, टेन की वैल्यू किधर गई, ये है टेन की वैल्यू। तो टेन की जगह पे हमने क्या लिख दिया, वन लिख दिया, और साइन थीटा वैसे लिख दो। कॉस कितना है हमारे पास, तो आपने बताया कॉस थीटा कितना, वन अपॉन रूट टू। अब ये उठा के जब इस तरफ लेके जाओगे, शिफ्ट करोगे, तो यहां पे आएगा तो किससे मल्टी होगा, प्लाई वन अपॉन, इससे मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो साइन थीटा कितना आ गया, वन अपॉन रूट टू आ गया, साइन थीटा आ गया वन अपॉन रूट टू। तो अपने साइन थीटा की भी वैल्यू, वैल्यू आ गई अपने पास, ठीक है। साइन भी आ गया, कॉस भी आ गया, सेक आ गया, ये भी आया, कॉस भी आ गया, सिर्फ बचा क्या, कॉसेक। तो हमको मालूम है साइन का उल्टा क्या होता है, कॉसेक होता है। साइन का उल्टा क्या होता है, कॉसेक, कॉसेक का उल्टा साइन। तो हमने क्या लिखना है, बस अब आपको लिख लेना है कॉसेक की वैल्यू। तो कॉसेक क्या होगा, साइन का उल्टा होता है, सभी को मालूम है। तो साइन कितना है, वन अपॉन रूट टू, तो कॉसेक क्या होगा, रूट टू ऊपर चले जाएगा, रूट टू। रीजन वैसे ही देना है जैसे मैंने बताया था, लास्ट में क्या लिख देना है, साइन थीटा किसके बराबर होता है, वन अपॉन कॉसेक थीटा के बराबर होता है, ठीक है। ये लिख दिए तो इसका रीजन उसके आगे लिख देना है, जगह कम है तो मैं नहीं लिख रहा हूं, आपको लिख देना, मार्क्स रहेगा उस पर। तो ये अपने पास कॉसेक थीटा आ गया बच्चों। अब आते हैं फाइनल क्वेश्चन की तरफ, है ना। यहाँ पे नाउ यहाँ पे मत लिखना, नाउ यहाँ पे लिखना। अब फाइनली क्वेश्चन जो दिया उसको उतार दो यहाँ पे। तो नाउ करके मैं लिखता हूँ, चलो यहाँ से स्टार्ट करते हैं। साइन थीटा जो दिया है आपको, sine theta cos theta upon sec theta upon cosec theta. बस अब सभी की वैल्यू उठा उठा के रखना है यहाँ पे, इतना क्लियर। अब क्या करना है, सबके वैल्यू पुट कर दो। साइन थीटा कितना दिया था भाई, कहाँ है साइन थीटा, ये sine theta one upon root two, तो ये वैल्यू उठा के ये देखो साइन थीटा की वैल्यू तो लिख दिया हमने वन अपॉन रूट टू, बीच में प्लस है तो प्लस का साइन लगा दिया। अब देखो क्या बोला है, कॉस थीटा, तो कॉस थीटा किधर है भाई, ये है कॉस थीटा, तो कॉस थीटा की वैल्यू कितनी थी, वन अपॉन रूट टू, तो वन अपॉन रूट टू लिख दिया हमने। डिवाइड सेक थीटा क्या है भाई, sec theta sec theta sec theta, ये देखो सेक थीटा है रूट टू, कितना है रूट टू, तो यहाँ पे लिख दो root two plus cosec theta कहाँ है, तो कॉसेक थीटा हमने ढूंढना है, कॉसेक थीटा देखो यहाँ पे रूट टू लिख दो रूट टू। क्लियर, इतना समझ में आया। अब इसके बाद बच्चों अब देखो ऊपर कितना है वन, नीचे क्या है रूट टू। हमको मालूम है कि अगर डिवाइड में हो और दोनों का जो डेनोमिनेटर सेम हो, जब डेनोमिनेटर सेम हो तो कितनी बार लिखा जाता है, डेनोमिनेटर को एक बार लिखा जाता है, और ऊपर वाला जो पार्ट रहता है उसको क्या करते हैं, ऊपर वाले पार्ट को प्लस कर देना रहता है, साइन प्लस है तो प्लस कर दो, माइनस है तो माइनस, और नीचे वाला जो है अगर सेम है तो एक बार लिखते हैं, तो ऊपर वाला प्लस करोगे तो कितना आ जाएगा टू, और नीचे कितना आ जाएगा रूट टू, उसको दो बार है तो एक बार लिख दो।
ठीक है। और नीचे देखो दोनों है रूट टू, रूट टू और रूट टू। जब रूट टू और रूट टू को प्लस करोगे तो इसके आगे क्या कुछ नहीं, मतलब यहाँ पे क्या समझा जाएगा वन, इसके आगे कुछ नहीं, मतलब यहाँ क्या समझा जाएगा वन, तो वन और वन टू, तो यहाँ हो गया टू रूट टू। इतना क्लियर हो गया आपको, समझ में आया, टू रूट टू हो गया। अब देखो इसके नीचे अपॉन है तो इसके नीचे कुछ नहीं माना है, अगर इसके नीचे कुछ नहीं है तो हम क्या मानते हैं, इसके नीचे क्या है वन, इसके नीचे कुछ नहीं मतलब हम क्या मानते हैं वन है। तो इसको आगे कैसे लिखा जाता है सभी को मालूम है बच्चों, आगे हमको लिखना है तो इस तरह से लिखेंगे टू अपॉन रूट टू और नीचे वाला ऊपर चले आएगा और इस तरह से आ जाएगा, ठीक है, ये ऊपर शिफ्ट हो जाएगा, ऊपर की तरफ चले जाता है वन। अब कुछ कट रहा है तो आपको दिख रहा है कि ये कट गया, ये कट गया, ऊपर टू नीचे रूट टू दोनों कट गया। और रूट टू और रूट टू कितना होता है, तो आप बोलेंगे sir root two root two किसके बराबर होता है, फोर के बराबर होता है, टू टू जा फोर, और रूट फोर किसके बराबर होता है, रूट फोर होता है दो के बराबर, है ना। तो इसको सॉल्व किया तो हमारे पास क्या आ गया रूट फोर, और रूट फोर किसके बराबर होता है वन अपॉन टू के बराबर। तो हमारा फाइनली आंसर कितना आ गया बच्चों, आप देख सकते हो कि हमारा जो फाइनल आंसर आ गया वो आ गया वन अपॉन टू। यही हमारा फाइनल आंसर था। सभी को समझ में आया कैसे करना था, बहुत अच्छा था, वन अपॉन टू कर लिए। इसके बाद हम लोग क्वेश्चन देखते हैं कौन सा है, इसके बाद प्रूफ वाले क्वेश्चन है। तो आज के लिए इतना ही है ना, अगला क्वेश्चन इसके आगे कर रहे हैं हम लोग, ठीक है। ये आप स्क्रीनशॉट ले लो, उसके बाद हम लोग अगला क्वेश्चन करते हैं।